महा संग्राम दुयर 22 में कोर्सी की जंग हम दिखाएंगे किस ने किया कितना गांग इसको चुनेगी जंता किस की बनेगी सरकार जंता से होगी सीधी बाद हर विधानसवा छेतर का लेका जोका होगा आपके सामने किस प्रत्यासे में कितना दम देखिए सेवन एले नियूस भ की बस्पा कार्यकरताओं न कहा कि सासन के आदेश का पूरा पालन किया गया लेकिन बस्पा मुख्या मायवती को सुनने के लिए जंता उमड़ पड़ी जहां बस्पा प्रोटोकॉल का पालन कर रहे थी वहीं जंता अपनी नेता मायवती को देखने और सुनने के लिए उस स प्रदेश का पांची बार मुक्रमत्री बनाने के लिए जी जान से आज से ही जुट जाएगा कितनी प्रमुशन थे जैसा कि आप देखते हैं कि कोरोना की जो गाइडलाइन है में चुनाब आयों कि तो एक हजार कर्षिया अस मेदान में लगी थी एक हजार कारकरताई हम लोगों ने बुलाए थे पूरे आगरा मंडल से और प्रत्यासी आये थे और एक हजार कारकरताई की सिटिंग हम लोगों ने की तो यह मैं आपके बसाना चाहूंगा कि जैसा कि उसका पर दिसकी 403 सीटों के प्रत्यासीयों की चाहतने के अलावा पूरे देश में वोधिंसमाज पार्टी का जो मिशन चल रहा है उसके लगने लगने काम किया था जैसा कि वह ने बताया कि कल तक वह अपने 403 प्रत्यासीयों से मुलागाद करके अपना प्रत्यासी पू करने के लिए जन्दा के बीच में आच तो आपके सामने दुखी रहा जो सकतना था जो एक हजार लोगों की हमारे को प्रमिशन दी थी इस सरकार में उसके बाद जुछ भी है अजारों की संक्या में लोग इस पारिदाल के बाहर उपस्तित थे और जब बहंदी ने बोला कि को जिटाना है और बस्ता उसकता में लाना है इसको लगाता पीचे से जंदा जो लगाता है इसको दिवर्शन तरजी रही थी आप मैं जेका होगा पूरे नियमों के साथ जो सरकार की गाड़ लाइन थी और नाइंटिन को भी जानना रखते हुए और चुनाब आयो की जान संदेश बहुत अच्छा है और जन्ता में उस्सा है पाच विवार मानने वहंजी को मुख्यमंती बनाना है तस तारीक को सभी लोग अपने भूश से बोट करेंगे और मानने वहंजी की सरकार बनाएंगे